नमस्कार, मैं हूं रुचि शर्मा। वेब थ्री की तमाम बड़ी खबरें लेकर हाजिर हैं हम। स्वूश वेब थ्री कम्युनिटी प्लेटफॉर्म की शुरुआत के महीनों बाद फुटवेयर कंपनी Nike अपना पहला N F T ड्रॉप लॉन्च कर रही है। कलेक्शन एयर फोर्स वन इकतालीस साल पहले के iconic Nike Air Force One sneaker को ट्रिब्यूट देने के लिए डिजाइन किए गए polygon virtual sneaker N F T से मिलकर बनी है। ड्रॉप के एक पार्ट के रूप में दो टाइप्स अवेलेबल होंगे। क्लासिक रीमिक्स स्नीकर बॉक्सेस, जिसमें नाइनटीन एटी टू और दो हज़ार छह के बीच जारी किए गए एयरफोर्स वन शूज पर वर्चुअल किक्स राइफिंग होते हैं, और न्यू वेव बॉक्सेस जो दो हज़ार सात और बाद में डिजाइन किए गए पेयर्स फीचर करते हैं। क्लासिक रीमिक्स बॉक्सेस के बीच बिखरे हुए अधिक uniques customise A F ones के अनडिस्क्लोज नंबर्स होंगे, जिसमें नॉस्टैल्जिक ट्विस्ट होगा। इसी तरह न्यू वेव बॉक्सेस के साथ mixed custom expressive A F ones अधिक फ्यूचरिस्टिक ट्विस्ट के साथ होंगे। सभी वर्चुअल स्नीकर बॉक्सेस की कीमत उन्नीस पॉइंट आठ दो यू एस डॉलर्स होगी, जो एयरफोर्स वन की शुरुआत के साल के लिए एक डेब्यू है। Nike cryptocurrency में N F T के लिए भुगतान स्वीकार नहीं करेगी। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। यूनाइटेड अरब एमिरेट्स की फेडरल फाइनेंशियल रेगुलेटरी एजेंसी ने घोषणा की है कि वह उन फर्म्स के लिए लाइसेंसिंग एप्लीकेशंस प्राप्त करना शुरू कर देगी जो देश के भीतर वर्चुअल एसेट सर्विसेज प्रोवाइड करना चाहती है। सिक्योरिटीज एंड कमोडिटीज अथॉरिटी ने एक प्रेस रिलीज में कहा कि देश में काम कर रहे सभी वर्चुअल एसेट सर्विस प्रोवाइडर्स को एक एप्लीकेशन सबमिट करनी होगी और देश के फाइनेंशियल फ्री जोन्स में लाइसेंस प्राप्त करने वालों की छूट के साथ रेगुलेटर से लाइसेंस प्राप्त करना होगा। इस बीच दुबई में काम करने वाली डिजिटल एसेट कंपनियों को अभी भी अपने खुद के financial regulator virtual asset service authority का पालन करना होगा। इन कंपनियों को भी वारा के लिए अप्लाई करना होगा और लाइसेंस प्राप्त करना होगा। ग्यारह दिसंबर दो हज़ार बाईस को यू ए ई के कैबिनेट ने दो हज़ार बाईस का रेजोल्यूशन नंबर एक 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 जारी किया, जो वर्चुअल एसेट सेक्टर में काम करने वाली ग्लोबल कंपनीज और इंस्टीट्यूशंस के लिए अट्रैक्टिव investment, इकोनॉमिक और फाइनेंशियल एनवायरनमेंट प्रोवाइड करने के प्रयास में वर्चुअल एसेट को रेगुलेट करता है। एस सी ए ने ऑफिशियली घोषणा की कि वह एक फरवरी को कैबिनेट रेजोल्यूशन के अनुसार वर्चुअल एसेट सेक्टर को रेगुलेट और सुपरवाइज करने का टास्क कर रहा है। एस सी ए के अनुसार रेजोल्यूशन का उद्देश्य इलीगल प्रैक्टिसेस से वर्चुअल एसेट में इन्वेस्टर्स के फंड की सुरक्षा सुनिश्चित करना है। बाकी अहम खबरों के लिए करते हैं विशाखा का रुख।
रोब्लॉक्स, डिसेंट्रलैंड और स्पेशल बारह से सोलह जून तक metaverse ब्यूटी वीक की मेजबानी करने के लिए तैयार है। ये इवेंट ब्यूटी लविंग टेकीज के लिए वर्चुअल एक्सपीरियंसेस की मेजबानी करने के लिए रिटेलर्स, कॉस्मेटिक जायंट्स और नीश ब्रांड्स को रिक्रूट कर रहा है। जबकि ज़्यादातर इटिनरी का अभी भी खुलासा नहीं किया गया है। Guest wearable beauty N F Ts और डिजिटल और I R L prizes के साथ कंटेस्टेंट सहित अट्रैक्शंस की उम्मीद कर सकते हैं। दो हज़ार बाईस में डिसेंट्रलैंड पर शुरू हुए metaverse फैशन वीक से प्रेरित होकर एम बी डब्ल्यू metaverse में आयोजित होने वाला पहला बड़ा पैमाने पर मल्टी ब्रांड ब्यूटी इवेंट होगा। एम बी डब्ल्यू किस ब्रांड्स और रिटेलर्स के साथ पार्टनरशिप कर रहा है, इस पर अभी तक कोई शब्द नहीं आया है, लेकिन संभावित उपस्थिति लोगों को कुछ इंप्रेसिव नामों का सामना करने की संभावना है। गुची और बर्बरी जैसे फैशन हाउस के अलावा ब्यूटी ब्रांड्स metaverse में विस्तार कर रहे हैं। हाल के वर्षों में गिवेंची परफ्यूम्स, एन वाई एक्स और नास ने रोब्लॉक्स पर अनुभव लॉन्च किए और पिछले मार्च में ब्यूटी जायंट एस्टी लॉडर ने metaverse फैशन वीक में अपने विशेष ब्यूटी पार्टनर के रूप में हस्ताक्षर भी किया। अब बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। कैक्सा बैंक वर्ल्ड अर्थ डे पर metaverse में आ रही है। कस्टमर्स को एनवायरमेंटल अवेयरनेस बढ़ाने के लिए डिजाइन किए गए एक वर्चुअल टूर की पेशकश कर रही है। बीस से सत्ताईस अप्रैल के बीच इबिजा, बर्गोस, वेलेंसिया, बार्सिलोना और मैड्रिड में कैक्सिस बैंक सेंटर्स और आने वाले कस्टमर्स वर्चुअल टूर करने में सक्षम होंगे, जिसमें उन्हें कई नेचर एनवायरनमेंट्स में कई चुनौतियों से पार पाना होगा। पार्टिसिपेंट्स मिशन पूरा करने के लिए जंगलों, बीचेस और गहरे समुद्र का पता लगाएंगे, जो एनवायरनमेंट की देखभाल करने की आवश्यकता के बारे में अवेयरनेस बढ़ाएंगे। इसके अलावा बाईस अप्रैल के दौरान all in one bank centres की बड़ी स्क्रीन पर थ्री डी इमेजेस को एक चारों ओर फॉर्मेट में पेश किया जाएगा, जो कस्टमर्स को गहरे समुद्र की जर्नी के माध्यम से ले जाएगा और एनवायरमेंटल केयर और कैक्सा बैंक सस्टेनेबिलिटी के प्रति कमिटमेंट के मैसेजेस को प्रसारित करेगा। पिछले साल कैक्सा बैंक ने माइक्रोसॉफ्ट के साथ ए आई इनोवेशन लेबोरेटरी पर काम किया, जो अन्य बातों के अलावा metaverse काम के माहौल के निर्माण पर ध्यान केंद्रित करेगा। Over to you Roshni.
Bitcoin proponent और business analytics software firm MicroStrategy के को फाउंडर माइकल सेलर ने बिटकॉइन के लाइटनिंग नेटवर्क को अपने कॉर्पोरेट ईमेल एड्रेस में इंटीग्रेट किया है। इसका मतलब ये है कि अट्ठावन वर्षीय बिलियनर को बिटकॉइन भेजने के लिए कोई भी Saylor at the rate MicroStrategy dot com email address का इस्तेमाल कर सकता है। Integration the Lightning address protocol का इस्तेमाल करता है, जो डेवलपर्स को एक स्टैंडर्ड लाइटनिंग इनवॉइस या पेमेंट रिक्वेस्ट को एक इंटरनेट आइडेंटिफायर जैसे ईमेल एड्रेस से बदलने की अनुमति देता है। लाइटनिंग नेटवर्क बिटकॉइन का लेयर टू स्केलिंग सोल्यूशन है, जिसे बिटकॉइन पेमेंट्स को सस्ता और तेज बनाने के लिए डिजाइन किया गया है।
कथित तौर पर सेलर, जिसकी कीमत लगभग एक पॉइंट दो बिलियन डॉलर है और उसकी कंपनी ने लगभग एक लाख चालीस हज़ार btc यानी मौजूद कीमतों पर लगभग चार बिलियन डॉलर जमा किए हैं, जो इंटीग्रेशन के बारे में ट्वीट करने के बाद फैन से छोटे बिटकॉइन डोनेशंस प्राप्त कर रहे हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। वेब थ्री से जुड़ी खबरों के लिए देखते रहिए three dot TV.